ये देश हिंदू राष्ट है और हिंदू राष्ट रहेगा हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम तो मुसल्मान हिंदू के दा नहीं रह चक्का, तो क्यों रखाए इस देश में? यार ये सबसे बड़ी समस्या ये मुसलमान है बस देश से ये खतम हो जाए तो सारी समस्या के खतम हो जाएं पता नहीं मोदे जी समस्या का समधान कब करेंगे अरे अंकल कितनी देर से देख रहा हूँ आप बस टीवी में घुसे हुए हो मैं इतनी देर से बैठा हुआ हूँ थोड़ा ध्यान मेरी तरफ भी देलो मुझसे भी दो बाते कर लो अरे सॉरी बेटा बस थोड़ा दिमाग आज गल गर्म रहता है थोड़ा धान नहीं रहा था और सुनाओ सब बढ़िया चल रहा है हाँ सब बढ़िया अंकल आप सुनाओ क्या बात है काफी टेंशन में ने जरा रहे हो बस बेटा क्या बताऊं जैसे जैसे रिटैन्मेंट नजदीक आ रही है घर की टेंशन बढ़ती जा रही है पहले वाले करमचारी उतरह हमें पैंशन भी नहीं मिलेगी सोच रहा हूँ आगे गुसारा कैसे हुगा छोटे वाले लड़के की फीस रैंक भी इतनी अच्छी आई थी हर्याना के गौवर्मेंट इंसिजूट में नमर भी पढ़ गया था लेकिन सिरकार ने फीस को सालाना पचास रहर से बढ़ा कर सीधे दस लाग कर दिया चार साल में 40 लाग बताओ कहां से आएंगे बच्चों ने धरने परदर्शन भी किये तब जाकर फीस 30 लाग रुपे हुई लेकिन 30 लाग भी कहां से लाएं और बड़े वाला लड़का अंकल वो भी तो दिल्ली है न अरे हां लेकिन वो बेचरा भी क्या करे पहले वो कंपनी वालोंने नोट बननी का बहाना बना कर निकाल दिया फिर दूसरी कंपनी वालोंने कोरोना में लोकडाउन का अब कुछ दिन पहले ही नई नोकरी मिली है लेकिन कब तक प्राइवेट कंपनी वो क्या भुरुसा? हाँ, ठीका अंकल, वैसे थोड़ी मेहनत तो लगती, अच्छा होता अगर किसी गौवर्मेंट जोब की तयारी करवा देते? अरे, वो भी करवाई थी भाई, लेकिन आज कल गौवर्मेंट जो बची कहा है, दो साल भरती का इंधजार करके फिर तभी तो प्राइवेट नोकरी पकड़ी है आँ, चलो ठीक है, और आंटी की सहत कैसे अंकल, ठीक है न? आरे, कहां ठीक है, तीन दिन पहले शाम को घुमने जा रही थी, दो बाईक वाले आए और गले के चेंचिन कर ले गए, बेचारी, इतनी बुरी तरह गिरी है कि बस, क्राइम कितना बढ़ गया है आज कल, पता ही नहीं चलता कब कौन कहा है, किसको जपटा मार दे, किसको ग भाग गये, कोई बाद नहीं, अंकल, चेंच तो और बन जाएगी, लेकिन आंटी तो ठीक है ना, कहां बेटा, बैड रस्ट पे है आज तक, वो तो पहले से ही शूगर और गठ्या के मरीज थी, हर महीने 10,000 रुपे की दवाई आती है, आज कल इलाज करवाना कितना भेंग हो गया है, मैं खुद इस दर से बिमार नहीं होता कि इलाज का रुपया कहां से लाओंगा, तो किसी गवर्मेंट हॉस्पिटल में जाया करो न अंकल, अरे गवर्मेंट हॉस्पिटल में, जब तक OPD की परची कटती है, उससे पहले तो मरीज की दुनिया से परची कट जात पेट्रोल डीजल ही देख लो, कितना महंगा हो गया है, अरे सिर्फ पेट्रोल डीजल क्यों, गैस, लेंडर, दाल, चिनी, सर्चों का तेल, सब इतने महंगे हो गए है, कि मैं तो ये सोचकर हैरान हो जाता हूं कि तुम लोग आगे चल कर कैसे काम चलाओगे, तुम लोग बच्चों को कैसे पालोगे, अब समझ में आई आपकी परिशानी, कितनी सारी समस्या हैं अंकल, आपके पास पेंशन नहीं है, बच्चों के पास रोज़गार नहीं है, एजुकेशन महंगी है, इलाज महंगा है, पैट्रोल, डीजल, टेल, सिलिंडर, सब महंगा है, अंकल, आप तो कह रहे थे कि सारी समस्या ही मुसल्मान हैं, आपको पेंशन नहीं मिल रही, मोदी की वजह से, बच्चों को रोज़गार नहीं मिल रहा, मोदी की वजह से, क्राइम बढ़ रहा है, बीरोज़गारी की वजह से, बीरोज़गारी बढ़ रही है, मोदी की बताओ आपकी समस्या मुसल्मान है या मोदी हरे बेटा इतना तो कभी सोचा ही नहीं वो टीवी में तो साधी है हाँ बिलकुल अंकल टीवी में यही दिखाया जाता है ताकि आप लोग कभी अपनी असली समस्याओं के बारे में देश की असली समस्या के बारे में सोची ना पाओ, मोदी की नाकामियों के बारे में सोची ना पाओ, मोदी से कभी सवाल पूछी ना पाओ, इसलिए टीवी में यही दिखाया जाता है.